नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Partition of India की भारत की विवाजिन की जो 1947 में अंग्रेजों द्वारा किया गया देशा की आप सब जानते हैं कि भारत देश 15 आगस्त 1947 के रोज आज़ाद हुआ उसके पहले इंडिया और पाकिस्तान दोनों एक कंट्रे थी जिस पे ब्रेटिश हुकूमत थी तो भारत को आज़ाद करने की सबसे पहली जो शर्थी मुस्लिम लिग की वो ये थी सबसे पहले हम देख लेते हैं बैक्रांड के किस वोजे से ये विभाजन हुआ तो 1905 में जब बंगाल का विभाजन किया गया ब्रेटिश आज़ा द्वारा तो वहाँ पे उन्होंने कारण बताया कि बंगाल दाज्य जो है वो बहुत बड़ा है तो उसको administration करने में problem आ रहे है इसलिए हम दो हिस्सों में उसको divide कर रहे हैं पर इसका main कारण था कि हिंदू और मुस्लिम में food डाली जाए और divide and rule की policy अपनाते हुए प्रेटिश आर्स ने बंगाल को दो area में divide कर दिया एक तरफ जहाँ पे Muslim population जादा थी और दूसरी तरफ जहाँ पे Hindu population जादा थी तो जैसे ही ये बंगाल का भी भाजन हुआ तो Muslim लोगोंने सोचा कि हमको अब एक party बनानी होगी तो इसलिए उन्होंने बनाई Muslim League और Hindu के लिए तो एक party थी इंडिया के लिए जिसका नाम था India National Congress तो अब Muslim League बन चुकी है 1905 में और Muslim League का एक जो सबसे बड़ा जो propaganda था वो ये था कि Muslims के hit के लिए एक अलग electorate मतलब Muslim कि तो Muslim लोगों को vote दिया जाए जहाँ पर Muslim population जादा है वहाँ पर एक अलग electorate होना चाहिए और वहाँ पर सिर्फ Muslim लोग ही Muslim leaders को elect कर सकते हैं ना कि Hindu क्योंकि अगर जो population Hindus की जादा थी तो वहाँ पर कोई भी खड़ा होता तो population majority की वज़े से वो Hindu candidate जी चाथा इसलिए Muslim लिग की ये मांग थी कि हमको एक अलग electorate दिया जाए Britishers ने Muslim लिग की ये demand मानते हुए उनको अलग electorate दे दिया तो इस वज़े से Muslim लिग का जो वच्छस वथाओ थोड़ा धीरे धीरे बढ़ता गया और उसके बाद काफी election हुए 1935 के अंदर Government of India Act आए उसके बाद provision तोर पे election होने शुड़ हुए तो Muslim लिग ने देखा कि International Congress काफी majority के साथ सारे election में जीत गई है तो उनको ये लगा कि इस तरीके से अगर हम इस देश में एक साथ वहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे और Muslimों की जो बात है वो कोई नहीं सुनेगा तो इसके लिए फिर उन्होंने एक नया प्रपगेंडा शुरू किया जिस जो था कि भारत के दो टुकडे विभाजन कर दिया जाएं और एक नया देश बनाया जाए मुस्लिमों के लिए जिसका नाम होगा पाकिस्तान इंडिया नैशनल कॉंग्रेस के काफी जो नेता थे वो इस विभाजन के खिलाफ थे जैसे कि महत्मा गांधी पर यहां पे आखिरकार विभाजन तो होना ही था तो 1947 में Lord Mountbatten सहाब आते हैं इंग्राइंड से इंडिया और वो पूरा Mountbatten प्लान बताते हैं जिसमें पाकिस्तान कैसे बनाया जाएगा और हिंदुस्तान को कैसे विभाजित किया जाएगा इस प्लान के अंडर जो Muslim populated area है वो पाकिस्तान के साथ जाएंगे और जो हिंदु populated area है वो इंडिया में रहेंगे तो इसे साब से इंडिया का विभाजिन किया गया इंडिया पाकिस्तान की बॉडर बनाने के लिए एक आदमे को बलाये गया जिसका नाम था red cliff इसी वज़े से इंडिया पाकिस्तान की बॉडर का आज जो नाम है वो red cliff बॉडर नाम है इस प्रकार से विभाजन करते हुए जो आज का पाकिस्तान है वहाँ पे सारे राज्यों को उस पाकिस्तान में इंक्लूड किया गया और जो आज का बंगलादेस है उसको रिष्ट पाकिस्तान के रूप में स्विकारा गया और जो ये विभाजन हुआ था उसमें सिफ लैंड का विभाजन नहीं हुआ था आर्मी का विभाजन हुआ था पैसो का भी विभाजन हुआ था और जो भी चीज थी मतलब जो देश के पास इंडिया के पास जो चीज थी उसका हर एक तरीके से विभाजन हुआ था आधा हिस्सा आधा तो नहीं कह सकते पबलेशन के साब से जो पाकिस्तान का बंता था वो पाकिस्तान को मिला और जो इंडिया का था वो इंडिया के पास था इसलिए आपने एक डायलोग सुना होगा पास पास पने इसलाओ हुआ कि इसलिए डायलोग जो विभाजन के टाम पे इंडिया को पाकिस्तान को पास पास प्रोल उप på रजई इन की कहाने सिर्फ İşte नहीं ये इस विभाजन के टाम पें पें इस पास पासो मय आदे करिब के पास पास बास इसलिए ngadhi कोई इंडिया से पाकिस्तान जो मुस्लिम से वो गए तो इस तरीके से वो बेगर हो गए ऐसे 14 लाख लोग थे ते पार्टेशन की कहानी थी दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें एम रखते हैं तस लाइक का और चैनल को सब्सक्राइब करें जैहि चैनल को और बेगर हों दिर लाइक का दोस्तों हो बेत हैं जैहि भ five लूट अगर स्टूंपर ठ Winter खोड़इब फ्यां झेंदियों थूखर दोड़म थीजिय। कैस्तों हो अगर भार्ट यह जोंभ हैह बटे उनल का भार् हैं जिए बटेशब देई झीम पीं